Hey guys, this is Sarfe and welcome to my YouTube channel. तो फिलहाल अभी आपके सामने एक प्यारा सा क्वेश्चन class 12th के डिफरेंशियल इक्वेशन का है और मैं इस वीडियो में बताना चाहूंगा कि इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन कैसे करते हैं। शायद आपको एक बात याद हो कि मैंने बचपन में कहा था, बचपन इन the sense कि लास्ट वीडियो में मैंने कहा था कि ऐसे क्वेश्चन जब भी हो डिफरेंशियल इक्वेशन का जिसमें आपको जनरल सॉल्यूशन के तहत आप उसको डिफरेंशियल इक्वेशन के एक जनरल सॉल्यूशन में एक्सप्रेस करना हो, तो वहां पे सिंपल सी बात है जो हमेशा आप अपने जहन में सेट कर लो, क्या कि y वाले टर्म को dy के साथ रखना है और x वाले टर्म को dx के साथ रखना है। फिर से बोल रहा हूं, गौर फरमाना, y वाले टर्म को dy के साथ रखना है और x वाले टर्म को dx के साथ रखना है। फिर उससे के बाद क्या करना है, दोनों साइड इंटीग्रेट करना है और आपके सामने रिजल्ट आ जाएगा। तो इस क्वेश्चन में यही कॉन्सेप्ट का अप्लाई करके मैं इस क्वेश्चन का कंप्लीट ऑपरेशन करने वाला हूं। तो कंडीशन है कि हमारे साथ बने रहिएगा और अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए देखते हैं हमारा क्वेश्चन क्या है। Dy by dx equal e to the power x plus y plus x square into e का पावर y। तो हमें इसको क्या करना है, सॉल्व करना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपको मैंने अभी जस्ट कहा कि y वाले टर्म को dy के साथ और x वाले टर्म को dx के साथ, इस तरीके से आपको अरेंज करना होगा। तो जरा आप सोचो कि dy by dx है e के साथ एक e का पावर x plus y है प्लस फिर यहां पे x square into e का पावर y है, तो यहां पर हम x वाले को dx के साथ कैसे करें, y वाले टर्म को dy के साथ कैसे करें, ये वहां पे तो मामला फंस रहा है। तो मेरे प्यारे दोस्तों जब गौर फरमाइएगा मैं यहां पे क्या करने वाला हूं। आप जरा मुझे बताओ, क्या आप बचपन में ऐसा कुछ पढ़े थे कि किसी भी नंबर का पावर यानी कुछ इस फॉर्म में अगर रहता है x का पावर m into x का पावर n, तो इसको हम लोग लिखते हैं क्या, x to the power m plus n, ऐसा लिखते हैं कि नहीं लिखते हैं? लिखते हैं ना। तो आप जरा मुझे बताओ कि इतना का पावर एक m into x का पावर n, यहाँ पे बेस सेम है तो पावर को हमने क्या किया, प्लस कर दिया। तो आप जरा मुझे बताओ क्या इतना को मैं ऐसा लिख सकता हूं, जरा मुझे बताओ x to the power m plus n को क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं, x to the power m into x to the power n। तो जरा गौर फरमाओ, यहां पे e का पावर x plus y है तो क्या मैं इसको ऐसा लिख दूं, e का पावर x into e का पावर y।
बोलो, चलो plus x square into e का पावर y। अब जरा मुझे एक बात बताओगे जरा, क्या dy by dx equal, यहां पे इस दोनों टर्म में मैं क्या कॉमन ले सकता हूं? तो कहोगे सर e का पावर y common ले लो आप, ठीक है मैंने e का पावर y common ले लिया, तो इसमें क्या रेस्ट बच गया, e का पावर x, clear है। चलिए प्लस एक्स स्क्वायर, क्लियर है। अब यहां से ऐसा जानते हो ऐसा मैंने क्यों किया, ऐसा मैंने इसलिए किया क्योंकि यहां पर से अब आप क्या कर सकते हो कि y वाले टर्म को एक साइड कर सकते हो और x वाले टर्म को एक साइड कर सकते हो। तो आप मुझे बताओ e का पावर y यहां पे इनटू में है, e का पावर y यहां पे क्या है, इनटू में है, तो क्या मैं इस e का पावर y को dy के साथ ले सकता हूं? मतलब क्या, गौर फरमाना, dy by into में यहां पे है ना, तो इसको मैं बाई में ले आया हूं ऐसा, डेट इक्वल। अब मतलब बताओ, मुझे बताओ ये dx को इसके साथ लिख सकते हैं क्या, e का power x plus x square into dx। जरा मुझे बताना क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं? देखो अब y वाला टर्म dy के साथ आ गया और x वाला टर्म dx के साथ आ गया। एक बात और याद रखिएगा, डिफरेंशियल इक्वेशन का कोई भी क्वेश्चन हो, हमेशा कोशिश करेंगे क्या कि dx भी ऊपर में होना चाहिए और dy भी ऊपर में होना चाहिए। हाँ ये बेशक ये तो बात तो आप बिल्कुल जहन में फिट कर लो कि y dy के साथ, x dx के साथ, लेकिन उसमें भी एक बात जरूर याद रखिएगा कि dx हमेशा ऊपर में रहना चाहिए और dy भी हमेशा ऊपर में रहना चाहिए। आप यहां पर देखो dy ऊपर में है, dx भी ऊपर में है, ये dx नीचे नहीं लिख सकते हैं, लिख दिए तो आपको कोशिश करना है ऊपर में लाना। आप कैसे करोगे, मल्टीप्लाई, जोड़ घटाओ, गुना भाग, क्या करोगे, that all depend on you. लेकिन एक बात तो हमेशा यही याद रखना है कि dx ऊपर में रहेगा, dy ऊपर में रहेगा। यहां तक हमने बताया, आपको किसी तरह की दिक्कत नहीं। चलिए अब जैसा कि आप जानते हो कि इसके बाद हम लोग क्या करते हैं कि इंटीग्रेट करते हैं, तो यहां लिखेंगे क्या, now integrating both sides we get. हम लोग यहां पे क्या करेंगे, दोनों साइड इंटीग्रेट करेंगे। तो जरा मुझे बताओ इंटीग्रेट करेंगे तो कुछ ऐसा ही नहीं लिखाएगा, dy by e का power y that equal integral of e to the power x plus x square into dx, ऐसा ही तो होगा। अब जरा आप मुझे बताना, यहां पर आराम से अब यहां पर हम इंटीग्रेट कर सकते हैं इसको। फिलहाल मैं यहां से इरेज कर देता हूं ताकि आपको पूरा स्क्रीन नजर आए। अब बताओ मुझे यहां पे e dy by e का पावर y है, आपको शायद याद होगा, इस ey को मैं ऊपर लिख देता हूं, राइट।
तो ऐसा लिख सकते हैं क्या, e का power minus y dy, क्योंकि आपने पढ़ा है integral of e to the power x, अगर x के टर्म में बात करूं तो e का पावर x होता है। सिमिलरली इंटीग्रल ऑफ e का power y with respect to y की अगर मैं बात करूं dy वाला टर्म, तो उसका e का पावर y होता है। लेकिन यहां पर तो d नीचे में है ना, तो हमारे पास तो कोई फॉर्मूला नहीं है। सो मैंने इसको क्या किया, ऊपर में कर दिया। फिर इक्वल, आप बताओ यहाँ पे इंटीग्रल ऑफ e का power x plus x square है, तो इसको मैं तनहा तनहा कर दूं क्या, अलग अलग इंटीग्रेट, गौर फरमाओ। तो आपका हो जाएगा e का power x dx plus x square dx। Clear है, हाँ या ना? चलिए अब जरा मुझे बताओ, e का पावर y है, अभी मैंने कहा कि e का पावर y का इंटीग्रल क्या होता है, e का पावर y, लेकिन यहां पर आप देख रहे हो ना माइनस, तो जब भी याद रखिएगा e का पावर माइनस y हो तो माइनस वाला जो टर्म देख रहे हो ना वो माइनस नीचे आ जाएगा, और e का पावर कुछ भी हो इंटीग्रेट वही होता है। जैसे मान लो e का पावर 3x का आपको इंटीग्रेट करना है, तो e का पावर 3x का integration क्या होगा, e का पावर 3x by 3, मतलब पावर में x या y का जो कोफिशिएंट होगा वो नीचे आ जाएगा। सिंपल, आप एक t मानोगे ना तो आप तोड़ोगे ऐसा आ जाएगा। सिंपल शॉर्ट में ऐसा ही ध्यान रखना है। That equal e का पावर x का मतलब e का पावर x आप प्लस x square dx मतलब क्या हुआ, 2 1 3 x cube by 3 और यहाँ पे प्लस सी लिख दो। तो अब जरा मुझे बताओ ये माइनस है तो माइनस को ऊपर ले जाएंगे तो -1 बाई यहां पर लिख सकते हैं क्या, e का power y, -1 by e का पावर, क्योंकि e का पावर माइनस वाई है तो उसको पॉजिटिव लाने के लिए हम बाई में कर दिए, इक्वल e का power x plus x cube by 3 plus c। और इस तरीके से आपके सामने इस क्वेश्चन का आंसर आता है और यहाँ पे हमारा आंसर हुआ। चाहे तो यहाँ पे आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके भी कुछ हल्का कर सकते हो, अगर नहीं करना है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपका यहाँ भी आंसर कंप्लीट होता है। तो मेन इस क्वेश्चन में क्या था, ये सारी की बातें बिल्कुल इजी थी। मेन यहाँ पे ये समझना था कि ये जो टर्म है तो इस x वाले को कैसे dx के साथ और y वाले टर्म को dy के साथ कैसे करना, ये मेन इंपॉर्टेंट बात था इस क्वेश्चन में, अदरवाइज और कुछ नहीं है। तो उम्मीद करता हूं बातें समझ में आई। हम लोग फिर नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन, उसके क्वेश्चन को देखेंगे, कॉन्सेप्ट समझेंगे और दो चार क्वेश्चन देखेंगे। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए नए साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।